a point object traverse half of the distance with the velocity of V0 V0 velocity say half of the distance को क्या किया है cover किया है चल डेखते हैं V0 equals to s by 2 मैंने कहा कि यह time t1 है the remaining part of the distance is covered with velocity v1 for the half time अच्छा यानि कि v1 equals to ऐसा करते हैं और the half time and with the velocity half distance नहीं है अब half time जैसे यहां से यहां तक गया यहां तक तो यह V0 से गया फिर इसके आगे सब्सक्राइब सब्सक्राइब है यह सब्सक्राइब तया यह सब्सक्राइब लगा वृमे जितना time लगा इस अच्छाउ माले त्ट टे टाइम लगा त्टी वाइड़ी टी वालसीटी से गया है तो मैंने कहा कि ऐसा करते हैं कि कि टोटल डिस्टेंस टोटल टाइम क्या लगा है टी इक्वास्टू टोटल डिस्टेंस कितना है एस बाइट टू और यह वी वन प्लेस वी टू यह तो चला है बोलो हाँ या ना ठीक है टोटल मिलाकर डिस्टेंस किता है एस बाइटू ही तो है तो टी इक्वास्टू कितना हो गया एस बाइट वी वन प्लस वी टू मियात हुआ हुआ यह अब हमें क्या निकालना है का इडलासिटी है आप रेज़ वेलासिटी थे एक जाएगा एश बाइग जाएगा इस total distance upon total time, तो कितना हो जाएगा, T1 plus T, S by T1 कितना है, S by 2V0, S by 2V0 plus 2T कितना हो जाएगा, S by V0 plus V1 plus V2, देखो, इसके आगे चलते हैं, S, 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 खतम, बचेगा क्या, 1 by 2V0 plus 1 by V1 plus V2, ठीक है, इसको इदार लेके लिखता हूँ, तितना हो जाएगा, 1 by 1 by 2V0 plus 1 by V1 plus V2, आपको समझ में आएगा, 2V0, V1 plus V2, यहाँ जाएगा, V1 plus V2, प्लस of 2V0, और यहाँ गे 2V0, V1 plus V2, और दिएगा, V1 plus V2 plus 2V0, आशर कों सा हो गया, आशर हो गया, और आपसंछ spaces, रेक्तर आफ यहराएगा,